अब निकालनी मेरे से बाहर। नमस्कार, आइए बात करता हूँ सबसे पहले मैं आपकी कनिष्ठा उंगली के बारे में। कनिष्ठा उंगली ज्ञान की उंगली है और सूर्य के पहले पर्व तक नहीं पहुँची है, यानी कुल मिलाकर जब ऐसी स्थितियाँ हों तो व्यक्ति थोड़ा सा जल्दबाजी करता है और आपको थोड़ा सा जल्दबाजी से बचना है। बुद्धि की कोई कमी नहीं, भाषा शैली की कोई कमी नहीं है, किसी भी प्रकार से आपके जीवन के अंदर आपको बस जल्दबाजी से थोड़ा सा बचना है और बाकी कोई भी कमी आपके अंदर यहाँ पर नहीं है। अब बात करता हूँ यहाँ पर आपकी मैं मान सम्मान की उंगली, जिसको बोलते हैं सूर्य की उंगली। सूर्य की उंगली मान सम्मान के लिए, यश के लिए जानी जाती है। अभी यहाँ पर कोई ज़्यादा खड़ी रेखा नहीं दिखाई पड़ रही, तो वर्तमान में स्थिति आपकी सामान्य है, यानी कुल मिलाकर जिस स्थान पर हैं वहाँ पर ज़्यादा ना उन्नति है ना तरक्की है। मान सम्मान अपने क्षेत्र भर में आपका बना हुआ है, कोई भी बदनामी का योग यहाँ पर नज़र नहीं आता। थोड़ा सा यहाँ गैप है, तो कुल मिलाकर के ऐसा कह सकता हूँ कि समय नहीं मिल पाता माँ बाप की सेवा के लिए। अब बात करता हूँ यहाँ पर मैं आपके सीधा सीधा शनि की उंगली के लिए। शनि की उंगली यहाँ जानी जाती है रोगों के लिए और जानी जाती है आपके जीवन के अंदर अच्छे धन के लिए। इस पर भी खड़ी हुई रेखाएं कहीं पर नहीं, यानी खड़ी हुई रेखाओं का मतलब क्या होता है, जब हाथ की उंगलियों पर खड़ी रेखा ना मिले तो व्यक्ति के पास वेग के साथ में धन नहीं आता, यानी उसकी पूर्ति जिसका वो धन चाहता है वो पूर्ति का धन उसको नहीं मिल पाता है, उससे अपने आप में वो संतुष्ट नहीं होता है। रोग की बात करें तो वैसा कोई रोग यहाँ पर ऐसा दिखलाई नहीं पड़ता जिसको हम कहते हैं कि जो हाथ पैरों में घुटनों में दर्द हो जाए या उस तरह की कोई बीमारी अन्य, तो उस तरह का कोई रोग यहाँ दिखाई नहीं पड़ता है। अब बात करता हूँ बृहस्पति की उंगली के बारे में। बृहस्पति की उंगली और यहाँ पर फर्स्ट पर्व पर ये अपने आप में एक, एक, एक जो आपका ये निशान है क्रॉस का या कट्टम का या माइनस का, इसका असर आपके जीवन में कहाँ डलता है। इस जब इस प्रकार का प्रथम पर्व पर कोई भी माइनस का चिन्ह मिल जाए तो इसको कहते हैं आपके जीवन में खान पान का तालमेल ना होना। यानी कुल मिलाकर के यहाँ देखता हूँ तो थोड़ी थोड़ी हल्की सी स्क्रैची दिखलाई देती है सेकंड पर्व पर, जो कहते थे कि भाई उस समय के लिए ज़्यादा लागू मानी जाती हैं कि भाई जब पत्नी आ जाए तो उससे थोड़ा वैचारिक मतभेद, ये कोई गहरी रेखा नहीं है। वर्तमान में कह सकता हूँ कि कोई प्रेम संबंधों में अगर प्रेम संबंध होते ही नहीं और हो तो उसमें थोड़ा सा किसी भी प्रकार का माइनस यानी कि थोड़ा बहुत ताक झाँक कह सकते हैं। तो कुल मिलाकर के ये अपने आप में यहाँ पर बृहस्पति की उंगली पर आपको खाने पर सही रूप से कंट्रोल रखना होगा, अपनी आदतों को सुधारना होगा खान पान को, वरना वो आपके लिए और भी पेट से संबंधित, त्वचा से संबंधित रोगों को पैदा करेंगी। अब बात करते हैं आपके बुध पर्वत के बारे में। बुध पर्वत कुछ दबा हुआ कुछ उठा हुआ, यानी धन आ रहा है धन जा रहा है, धन आ रहा है धन जा रहा है, धन नहीं जुड़ पा रहा है। इस तरह की स्थितियों को दिखलाने वाली स्थिति बहुत ज़्यादा मजबूती के साथ में नहीं है, तो वर्तमान में धन का वेग मजबूती के साथ नहीं है। अब बात करता हूँ आपके सूर्य के पर्व की। सूर्य का पर्व समपर्व के रूप में, और ये रेखा भी आपके पास है, यानी कि यहाँ पर ये संभावनाएं अभी आपके हाथ के अंदर हैं। अगर मैं कहूँ तो अगर आप पूरी एकाग्रता के साथ बहुत मेहनत करें तो निश्चित रूप से आपको थोड़ी सी लाइन ये अगर आपस में मिल गई तो आपको राज्य सरकार दिला में नौकरी दिला सकती है। Buddhi rekha भी ऊपर बीच में से गिर रही है तो बुद्धि की कमी नहीं है। अगर आप टारगेट पर ध्यान करें तो आपको जॉब सरकारी भी मिल सकती है। चलिए अब बात करता हूं मैं यहाँ पर आपके शनि के पर्व की। अभी शनि पर्व कहीं भी आपका साथ नहीं दे रहा है, इसे बोलते हैं भाग्य का पर्व। भाग्य का पर्व यानी कि वर्तमान की स्थिति में भाग्य कहीं भी साथ नहीं दे रहा है। कह सकते हैं नौकरी में भी साथ नहीं दे रहा, कह सकते हैं कि जो है आपके रोगों में भी साथ नहीं दे रहा, या आपको कई प्रकार की बाधाओं का सामना करना पड़ रहा है। इस तरह की स्थिति को ये जाना जाता है। अब बात करते हैं इसके बाद में आपके बृहस्पति के पर्व के बारे में। बृहस्पति का पर्व और बृहस्पति के पर्व से जब ये रेखा निकले तो निश्चित रूप से व्यक्ति अपने जीवन के अंदर मकान भी बना पाता है, और कुल मिलाकर अगर मकान नहीं बनाता तो पैतृक मकान मिलता है। यहाँ तक अगर इनमें से कुछ ना कुछ अवश्य मिलेगा। साथ ही साथ जब ये रेखा निकल के शनि पर्व के तरफ जाए तो व्यक्ति अपनी पत्नी अपने बच्चों की जिम्मेदारी के लिए धन अर्जन कर लेता है। बृहस्पति पर्व उत्तम है, धन के आगमन तो बने ही रहेंगे। अब बात करता हूँ आपकी हृदय रेखा के बारे में। हृदय रेखा और यहाँ पर देखते हैं तो थोड़ी थोड़ी ऊपर नीचे कुछ गिर करके रेखा, थोड़ी सी चटक करके रेखा, यानी मन में कहीं ना कहीं उदासी है, मन के अंदर कहीं ना कहीं परेशानी है, छोटे मोटे रोग लगे रहते हैं, इस प्रकार की इच्छा इस आपको। साथ ही साथ मन के अंदर किसी के लिए द्वेष भाव नहीं, कोई गुप्त बात छुपाते नहीं, इस प्रकार के व्यक्ति की हृदय रेखा इन फलों को जानी जाती है। अब बात करता हूँ मैं इसके बाद में आपके सीधा सीधा मंगल पर्व की। मंगल का पर्व जाना जाता है कर्म रेखाओं के लिए। कर्म रेखा यहाँ पर यदि मैं देखता हूँ तो बनी हुई है, आप काम करने के लिए तैयार हैं और काम काम मिले तो काम के लिए आप हर वक्त तैयार रहते हैं। और Mangal parvat से शनि पर्वत को देकर रेखा तो व्यक्ति कर्म से जुड़ करके धन के आगमन भी पैदा करता है। तो कुल मिलाकर इन रेखाओं का फल होता है कि व्यक्ति काम चोर नहीं है, अगर उसको काम मिले तो व्यक्ति काम कर लेता है।
चलिए अब बात करता हूँ मैं आपकी यहाँ पर सीधा सीधा Buddhi rekha की। Buddhi rekha और यहाँ से चली और इसके बाद में ये रेखा थोड़ी सी बीच में उठी और फिर उसके बाद हल्की सी नीचे को चली गई। जिस स्थान से उठे उस स्थान का मतलब क्या होता है कि दिमाग के अंदर क्या है वर्तमान में, दिमाग के अंदर सूर्य पर्वत के नीचे रेखा उठी, यानी कि यश मान सम्मान प्राण पाने को आप बेचैन हैं, ये आपकी Buddhi rekha बता रही है। और साथ ही साथ राज्य सरकार से संबंधित नौकरी मिल जाए तो उसके लिए आप बहुत उद्वेलित हैं। तो मन में इरादा भी है, पर्वत भी ठीक है, तैयारी कीजिए, नौकरी मिल सकती है। Mangal parvat को रेखा पहुंची, घर से दूर जाना पड़ेगा नौकरियों के लिए, चाहे प्राइवेट हो और चाहे सरकारी हो। अब बात करता हूँ इसके बाद में आपकी सीधा मंगल के द्वितीय पर्व की। द्वितीय मंगल पर्वत यहाँ पर देखा जाता है झगड़े झंझट मुकदमों के लिए। यहाँ झगड़ा नहीं, कोई झंझट नहीं, कोई मुकदमा नहीं, इस प्रकार की स्थिति को दर्शाता हुआ आपका द्वितीय मंगल पर्व है। अब बात करते हैं यहाँ पर हम आपके सीधा सीधा Chandra parvat की। Chandra parvat पर नीचे की तरफ एक एक्स है और ये रेखा यहाँ जाकर के Bhagya rekha में मिलती है। जो Chandra parvat से मिलकर Bhagya rekha में मिली उसका फल हुआ आपके जीवन के अंदर दूर स्थानों से जुड़े बिगर आपको लाभ नहीं मिलेगा, एक बात। दूसरी, जब यहाँ से ये रेखा बराबर वाली साइड में जाके इसमें मिल जाती है, थोड़ा सा कोई भी बुरे व्यवहार से बचना होगा, यानी ऐसा देखा जाता है व्यक्ति कुछ बुरी संगत का आदि हो जाता है, कभी-कभी बुरे खान पान का, शराब का, सिगरेट का, इस चीज़ का आदि हो जाता है, इस प्रकार को जाना जाता है। साथ ही साथ शुक्र पर्व से जाकर के Chandra parvat को जब रेखा देखे और केतु से गुजर कर जाए तो व्यक्ति टेंशन में भी रहता है अपने कार्य से, अपनी संसाधनों को लेकर के। तो इस तरीके से इन रेखाओं के फल जाने जाते हैं। अब बात करता हूँ मैं इसके बाद में आपकी यहाँ पर ये एक रेखा, इसको बोलते हैं Buddhi rekha. ये Buddhi rekha यहाँ पर बुध पर्वत को जा रही है। इसको व्यापारिक रेखा नहीं बोला जा सकता यहाँ पर, क्योंकि ये शुक्र पर्व से नहीं निकली है। तो ये आपकी मेधावी क्षमता के लिए दिखलाती है कि आप उपयोग करें अपनी बुद्धि का और लाभ पाएँ अपने कर्म क्षेत्र से। तो चलिए, ये इस बात का फल है। ऊपर भी टूटी टूटी रेखाएं हैं, मन के अंदर आवेग को दिखलाती हैं। आप चाहते हैं अपने जीवन में तरक्की करना। सबसे बड़ी बात आपकी Bhagya rekha में है। Bhagya rekha जब आपकी यहाँ से चलती है तो ये मणिबंध से संबंध बनाती है। जब मणिबंध से संबंधित Bhagya rekha हो तो व्यक्ति का यदि कोई पैतृक व्यापार है तो उससे संबंधित व्यापार को करे तो व्यक्ति को लाभ, एक बात। दूसरी बात, यदि पैतृक लाभ नहीं मिलता तो ऐसे व्यक्ति को आजीवन माता पिता का, परिवार का सहयोग मिलता है। तो ये अपने आप में इस रेखा का, Bhagya rekha का ये फल है। उम्र आपकी जहाँ बत्तीस वर्ष है, वहाँ पर भी अगर मैं देखूँ तो अभी थोड़ा सा Bhagya rekha कुछ डोटेड आगे 35 से ऊपर तक जा रही है, तो उतना आगे तक तो नहीं, लेकिन वर्तमान की स्थितियों में आपका ये डोटेड डोटेड रेखा आगे आने वाली दो से तीन रेखा साल में बहुत गहरी होने वाली है। ये मैं क्योंकि मैं रेखाओं के एक्सपीरियंस से जानता हूँ। तो अच्छी खासा भाग्य रहने वाला है, कर्म आपका लगातार चलता रहेगा, काम आपको मिलता रहेगा, इस प्रकार की स्थिति को दिखलाने वाली ये आपकी भाग्य रेखाएं हैं। अब बात करता हूँ मैं इसके बाद में आपके सीधा सीधा शुक्र पर्व के बारे में। शुक्र पर्व जाना जाता है सामान्य संसाधनों के लिए। यदि मैं यहाँ पर देखता हूँ तो सामान्य रूप का शुक्र पर्व है, यानी कुल मिलाकर संसाधनों को दिखलाने वाला शुक्र पर्व आपका यहाँ पर नज़र आता है, यानी सामान्य संसाधन आपके पास है। जहाँ तक संतान रेखाओं की बात है, यहाँ कोई स्पष्ट रूप से संतान रेखा आपके हाथ के अंदर नहीं चमक रही, इसलिए ये पत्नी के हाथ से देखा जाएगा कि आपको संतान की प्राप्ति होगी या नहीं होगी। Aayu rekha को देख लीजिए, Aayu rekha जाकर मणिबंध से जाकर चुकरा, यानी कुल मिलाकर सतहत्तर अठहत्तर वर्ष की Aayu rekha भी आपके पास है। तो ये तो हुआ आपका हाथ का सारा फल। अब मैं बताऊंगा आपके सवालों के जवाब। आपने कहा मेरे हाथ में सफ़ेद दाग है, मेरी शादी हो पाएगी होगी या कब तक लाइफ में पार्टनर कैसा होगा। चलिए एक ही सवाल में तीन सवाल हैं आपके। आपने सबसे पहले पूछा सफ़ेद दाग। कोई बड़ी बात नहीं रह गई आज के विज्ञान में सफ़ेद दाग की। हमारे शास्त्र में तो जो देवी कवच पढ़ता है, मैं उपाय भी बोलते रहा हूँ आपका, जो देवी कवच आपके अपने जीवन के अंदर पढ़ता है उस व्यक्ति के जीवन के अंदर रोग से लेकर के जीवन की सारी समस्याएं हल हो जाती हैं। तो आपको उपाय में एक तो मैंने बोल दिया है कि आपको देवी कवच पढ़ना है, आपको अगर आप चाहते हैं इन रोगों से मुक्ति। दूसरी बात, आज के समय में इसका सफ़ेद दाग का कोई भी मतलब नहीं है हस्तरेखा से। ये एक तरह का चर्म रोग है और इसको अभी जल्दी से काबू में कर लीजिए, क्योंकि फिर ये ज़्यादा बढ़ जाता है तो मुश्किल हो जाती है। इसको काबू में कर लीजिए और उसके बाद ये रोग ठीक हो जाएगा। तो ये आजकल विज्ञान के अंदर इसको उपाय आ गए हैं जो इसको ख़त्म कर सकते हैं। तो इसका हस्तरेखा से किसी भाग्य या बेभाग्य से कोई भी मतलब नहीं जाना जाता। दूसरा, आपने कहा शादी मेरी हो पाएगी क्या? शादी होने के लिए आदमी का बृहस्पति अच्छा होना चाहिए, शुक्र अच्छा होना चाहिए। कोई भी यहाँ पर ऐसी चिन्ह नहीं है जिनके अनुसार मैं जान सकूं कि आपका शादी नहीं हो पाएगी। निश्चित रूप से 100 आपकी शादी हो पाएगी। कब तक मेरी शादी हो पाएगी और लाइफ पार्टनर कैसा होगा? शादी आपकी जीवन के अंदर 35 के आसपास मुझको लग रही है, 34 से 35वें वर्ष में। मैं कोई विधाता नहीं हूँ, उससे पहले कुछ उपाय कर लीजिएगा, लेकिन ज़्यादा संभावना मुझे 34 से 35वें वर्ष में लगती हैं।
क्या मेरी सरकारी नौकरी के योग हैं? मैं प्राइवेट जॉब करता हूँ या बिजनेस करूँ? अभी तो मैं आपसे कहूँगा कि आप बिल्कुल भी बिजनेस ना करें, आप सिर्फ और सिर्फ अपनी जो है जॉब को ही करें। और सरकारी नौकरी के लिए आप पर यदि समय मिले तो ज़रूर करें सरकारी नौकरी की तैयारी, मिलने की बहुत ज़्यादा संभावना है। बात करता हूँ इसके बाद में मैं सीधा आपके दूसरे तीसरे सवाल की। मेरा भाग्य उदय कब होगा? पैसे मेरे हाथ में टिकते नहीं हैं, मैं अपने पैसे से मकान कब बना पाऊँगा? इसमें भी दो सवाल हैं आपके। तो चलिए मैं बताता हूँ आपके भाग्य उदय के लिए। भाग्य उदय यदि आप करना चाहते हैं तो आपको संकट नाशन गणेश स्रोत जोड़ना होगा। बहुत आगे तक किसी को डराना मेरा उद्देश्य नहीं है, लेकिन Bhagya rekha आपकी मजबूती के साथ आगे आगे बनेगी, ये मुझे बहुत ज़्यादा दिखलाई पड़ रहा है। तो कुल मिलाकर के भाग्य उदय जैसी चीज़ जो मुझे उसी पक्की रेखा वो मुझे अभी नज़र नहीं आ रही, लेकिन आगे पक्की रेखाएं हो जाएंगी, आप घबराइए मत कोई भी किसी भी बात से। तो कुल मिलाकर के यहाँ आपके पास में जो है निश्चित रूप से पैसा भी रुकेगा तब और भाग्य भी आपका बने बनेगा। मकान के बारे में मैंने आपने पूछा, अभी हाथ के अंदर कोई भी मकान बनाने की रेखा हाथ के अंदर नहीं है। बृहस्पति पर्व से मैंने बताया था कि ऐसे व्यक्ति को या तो पैतृक समान मकान अवश्य मिलता है या स्वयं का मकान निश्चित रूप से व्यक्ति बना पाता है। अभी हाथ के अंदर कहीं भी कोई मकान बनाने की रेखा दिखाई नहीं पड़ती पड़ रही। तो उपाय समस्याओं के वो मैंने आपको बताने बता बता रहा हूँ अभी आपको, जो आपका सब कुछ आपके जीवन में ठीक हो जाएगा। क्या विदेश यात्रा के योग हैं? जहाँ तक आपने विदेश यात्रा के योग हैं, बिल्कुल मुझे ये जो चिन्ह गया था इसका एक संबंध विदेश यात्रा योग का भी होता है। तो कुल मिलाकर के विदेश यात्रा का योग भी है, अभी नहीं कहीं से कहीं तक विदेश यात्रा का योग। तो आइए अब मैं आपको बताता हूँ वो उपाय जिसके करने से आपके जीवन के अंदर बिल्कुल निश्चित रूप से आपकी सारी समस्याएं सॉल्व हो जाएंगी और आपका जीवन सुखी हो जाएगा। आप रोज़ाना अपनी पूजा में संकट नाशन गणेश स्रोत पढ़ें, संकट नाशन गणेश स्रोत पढ़ें, साथ ही साथ आप पढ़ें देवी कवच। तो ये दो चीज़ पढ़िएगा। और यहाँ पर एक बेहतरीन सा आप निश्चित रूप से एक पुखराज पहन सकते हैं, या बेहतरीन सा पुखराज पहन लीजिएगा, आपको मिल जाए तो ठीक है, नहीं मिले तो मैं आपको सैंपल दिखला सकता हूँ और रिंग बनाकर आपके स्थान तक पहुँचा भी सकता हूँ। तो ये दो पूजा करें और साथ में पहने पुखराज। आप अपने जीवन में सुखी रहें, यही मेरी शुभकामनाएं। नमस्कार।